गूगल ने भारत में एंड्रॉयड उपयोगकर्ताओं के लिए गूगल वॉलेट लॉन्च किया। इंडिया रिटेलिंग। गूगल पे कहीं नहीं जा रहा है, ये हमारा प्राथमिक भुगतान ऐप बना रहेगा। गूगल वॉलेट विशेष रूप से गैर भुगतान उपयोग मामलों के लिए तैयार किया गया है। नई दिल्ली, प्रौद्योगिकी दिग्गज गूगल ने बुधवार को भारत में एंड्रॉयड उपयोगकर्ताओं के लिए गूगल वॉलेट ऐप लॉन्च किया, जिससे उन्हें बोर्डिंग पास, लॉयल्टी कार्ड, इवेंट टिकट और सार्वजनिक परिवहन पास जैसी आवश्यक चीज़ों को सुरक्षित रूप से स्टोर करने की सुविधा मिलेगी। एक शीर्ष अधिकारी ने बताया कि बुधवार से भारत में चालू होने वाला ये डिजिटल वॉलेट मौजूदा भुगतान ऐप गूगल पे की पूरक सेवा के रूप में आएगा। गूगल के एंड्रॉइड के जीएम और इंडिया इंजीनियरिंग लीड राम पापाटला ने कहा, गूगल पे कहीं नहीं जा रहा है, ये हमारा प्राथमिक भुगतान ऐप बना रहेगा। गूगल वॉलेट विशेष रूप से गैर भुगतान उपयोग के मामलों के लिए तैयार किया गया है। उन्होंने कहा कि इस सेवा के पीछे का विचार एक खुला सॉफ्टवेयर बनाना है जहां वाहक, ओईएम, मूल उपकरण निर्माता और डेवलपर्स अद्भुत उत्पाद बना सकें। नई सेवा के लिए गूगल ने Air India, IndiGo, Flipkart, Pine Labs, Kochi Metro, PVR और आइनॉक्स जैसे 20 भारतीय ब्रांडों के साथ साझेदारी की है तथा कहा है कि आने वाले महीनों में और अधिक साझेदारों को भी इसमें शामिल किया जाएगा। गूगल वॉलेट उपयोगकर्ताओं को मूवी इवेंट टिकट सहेजने, बोर्डिंग पास तक पहुंच बनाने, मेट्रो टिकट स्टोर करने, कार्यालय कॉर्पोरेट बैज स्टोर करने और भौतिक दस्तावेजों को डिजिटाइज करने की अनुमति देगा। गूगल ने एक बयान में कहा, गूगल वॉलेट उपयोगकर्ताओं को बोर्डिंग पास, लॉयल्टी कार्ड, इवेंट टिकट, सार्वजनिक परिवहन पास, उपहार कार्ड आदि जैसी रोजमर्रा की आवश्यक चीजों तक तेज, सुरक्षित पहुंच के लिए एकल, व्यवस्थित स्थान प्रदान करता है। पापाटला ने आगे कहा कि प्रौद्योगिकी दिग्गज निश्चित रूप से भविष्य में एक ऑल इन वन ऐप बनाने पर विचार करेगा जो भुगतान और गैर भुगतान दोनों मामलों में उपयोग की अनुमति देता है। उन्होंने कहा कि वर्तमान में कंपनी की सर्वोच्च प्राथमिकता मूल्य और सहभागिता सृजन, साझेदारों को शामिल करना और विश्वास हासिल करना है। उन्होंने कहा, गूगल वॉलेट सुरक्षा और गोपनीयता की नींव पर बनाया गया है। उन्होंने आगे कहा कि गूगल खुलेपन, विकल्प और सुरक्षा प्रदान करने के अपने वादे के प्रति प्रतिबद्ध है। गूगल वॉलेट वर्तमान में लगभग 80 देशों में कार्यरत है।